हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इंग्लिश लिटरेचर का चैप्टर 11 जिसका नाम है the invisible man the eccentric scientific scientist, यानी आज हम लोग लेसन 11 के चैप्टर एक इनविजिबल मैन यानी एक न दिखाई देने वाले आदमी, ठीक है, और एक वो जो ना दिखाई देने वाला आदमी है वो एक इंसेंट्रिक साइंटिस्ट है, मतलब एक विलक्षण क्षमता वाला एक वैज्ञानिक है, ठीक है। इसकी स्टोरी पढ़ेंगे जिसको एच जी वेल्स ने लिखा है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को। <clears throat> Can a man really become invisible? Have you seen Mister India? अगर आप लोग टीवी वगैरह देखते होंगे तो आप देखते होंगे एक फिल्म है मिस्टर इंडिया। मिस्टर इंडिया में अनिल कपूर जो है वो एक घड़ी पाता है और उस घड़ी को जैसे ही वो पहनता है तो वो गायब हो जाता है। तो क्या वास्तव में कोई गायब हो सकता है? तो well this is the story of scientist. तो वास्तव में क्या कोई गायब हो सकता है? तो ये एक स्टोरी जो है एक ऐसे साइंटिस्ट की स्टोरी है, एक ऐसे वैज्ञानिक की स्टोरी है who is able to make himself invisible by swallowing certain drugs, जिसने अपने आप को क्या बना लिया था, इनविजिबल बना लिया था, यानी गायब होने वाला व्यक्ति बना लिया था। क्या करके? सोलोइंग सर्टेन ड्रग्स, उसने कुछ इस तरह की दवाई खाई थी जिससे वो उसने अपने आप को गायब, लगभग मतलब गायब इंसान बना लिया था। दिस साइंटिस्ट, ये जो वैज्ञानिक था इसका नाम था mister Griffin, was a quite a lawless person, और ये एक ऐसा आदमी था जो किसी नियम कानून को नहीं मानता था। Who took advantages of his discovery, उसने ये जो गायब होने वाली डिस्कवरी थी उसका फ़ायदा लेना चाहा, ठीक है। तो इसी के ऊपर एक कहानी है, आइए हम इस कहानी को पढ़ते हैं। द अराइवल ऑफ स्ट्रेंज, ये कहानी कहाँ से शुरू होती है कि जो मिस्टर ग्रिफिन होते हैं वो एक आ, मतलब जहाँ होती है, आ, उस जहाँ का बोलते हैं आइपिंग, ठीक है। तो वो आइपिंग जाते हैं और वहाँ से कहानी शुरू होती है। और वहाँ पर एक वो आ, क्या बोलते हैं उसे, एक इन में रहते हैं, या इन मतलब धर्मशाला जहाँ लोग ठहरते हैं, वहाँ पर जाते हैं, वहाँ से ये स्टोरी शुरू होती है। The arrival of stranger at an inn in winter, ठंडियों का समय था, ठीक है। The arrival of stranger at an inn in winter was in any case an unusual event. ठंडियों का समय था और एक अजनबी का एक अनयूजुअल इवेंट मतलब कोई ख़ास कार्यक्रम नहीं हो। जनरली लोग कहीं पे जाते हैं तो कोई शादी ब्याह पड़ी हो, पेपर हो, ठीक है, या कोई फ़ंक्शन हो या कोई मीटिंग हो तो वहाँ जाते हैं दूसरे शहर जाते हैं और वहाँ कोई कमरे किराए पर लेकर के वहाँ पर रहते हैं, ठीक है। तो ऐसा अनयूजुअल इवेंट मतलब बिना कारण के ही ठंडियों के समय में एक अजनबी का इस तरह से आना, ठीक है, आ, मतलब एक अजनबी वहाँ पहुँचता है, एक धर्मशाला में पहुँचता है। A stranger of such uncommon appearance, इस तरह का जो अनकॉमन अपीयरेंस है, किसी का आ जाना, किसी अजनबी का, सेट ऑल टंग्स वैगिंग, तो सब कुछ, सब लोग क्या करने लगते हैं, आपस में भुनभुनाहट करने लगते हैं, मतलब पूछ एक दूसरे को सोचने लगते हैं कि ये कैसा इंसान है, कौन है, कहाँ से आया है, क्या करते हैं, नहीं वो आपस में बहुत तरह की ज़बानें हिलने लगती हैं, ठीक है, शक लोग करने लगते हैं। Mister Hall the landlord wife made every effort to be friendly. Mister Hall जो थी, जो उस धर्मशाला के जो मालिक थे, उनकी बीवी थी, made every effort to be friendly. तो जो इस उस अजनबी आदमी को, अजनबी कौन था, मिस्टर ग्रिफिन, ठीक है, तो मिस्टर ग्रिफिन के उनसे जो एक अजनबी आदमी थे जिनको वो जानती नहीं थी, उनसे फ्रेंडली होने की, मतलब अच्छे से बात करने की, व्यवहारिक होने की बहुत कोशिश करती हैं। बट परंतु Griffin had no desire to talk, परंतु ग्रिफिन की कोई इच्छा नहीं होती है बात करने की। एंड टोल्ड हर, और वो उससे कहता है कि my reason of for for coming to Epping, यानी इपिंग एक जहाँ है, उस जहाँ पे आने का मेरा कारण है is to desire for solitude, क्योंकि मैं एकांत में रहना चाहता हूँ, मेरे काम में कोई डिस्टर्ब ना करे, मैं इसलिए यहाँ पर एकांत की, की इच्छा से यहाँ पर आया हूँ। I do not wish to be disturbed in my work, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे काम में कोई व्यवधान नहीं डालेंगे। Beside an accident has affected my face. अच्छा, जो मिस्टर ग्रिफिन था उसके पूरे शरीर पर पट्टियाँ पट्टियाँ बंधी हुई थी, तो चेहरे पर पट्टी बंधी हुई थी। तो वो बताता है मिस्टर मिस्टर हॉल को बताता है, मिसेस हॉल को बताता है कि ये जो मेरे चेहरे पर पट्टियाँ हैं, या एक एक्सीडेंट हो गया था मेरे साथ, उसके कारण इस मैंने अपने पूरे चेहरे पे पट्टियाँ बाँध रखी हैं, ठीक है, क्योंकि जैसे वो पट्टियाँ खोलता था तो गायब हो जाता था, ठीक है ना, इसलिए उसने उनको झूठ बोला कि मेरा एक्सीडेंट हो गया था इसलिए मैंने पट्टियाँ बाँध रखी हैं अपने चेहरे पे, ठीक है। Satisfied that her guest was an eccentric scientist and in view of the fact that he had paid her in advance. अच्छा, अब मिस्टर मिसेस हॉल जो है वो गेस्ट को बहुत सर्टिफाई करने की कोशिश करती हैं, उस विलक्षण साइंटिस्ट साइंटिस्ट को, क्षमता वाले साइंटिस्ट को सर्टिफाइड करने की कोशिश करती हैं ताकि वो उनको कुछ पैसा जो है एडवांस में दे दे। Mister Hall was prepare to excuse his struggle strange habit irritated temper. Mister बट अब जब वहाँ पे वो रहने लगता है तो काफ़ी दो चार दिन की बजाय वो काफ़ी समय रह जाता है। जब वो काफ़ी समय रह जाता है तो उसकी कुछ हरकतों पे उसको शक होता है। कुछ काम तो काम करने के तरीके से उसे शक होता है। तो मिस्टर हॉल उसे दुनिया भर के बहाने बताती हैं कि उस, कि तुम्हारे अजनबी मतलब अजीब सी आदतें हैं, इरिटेटेड टेम्पर है मतलब मतलब कोई तुम्हारी स्वभाव से कोई चिढ़ जाए, ठीक है ना? दुनिया भर का बहाना देने लगते हैं, ठीक है। But the stolen money did not last long. अच्छा अब अभी तक तो चल जा रहा था क्योंकि वो पैसा उसको एडवांस दे रहा था, दे रहा था, दे रहा था, वो सोचे थे और मिल जाएगा एडवांस, ठीक है। लेकिन अब जो मिस्टर ग्रिफिन थे उन्होंने कुछ ऐसी घटना हुई थी कि उन्होंने जब ये उसके पास पैसा ख़त्म हो गया था जब तो ये बार बार पैसा मांग रही थी कि भाई तुम्हारा काम हो गया, तुम पैसा भी नहीं दे रहे हो। तो उसने क्या किया, एक जगह चोरी की थी तो वो चोरी वाला पैसा उसने उनको दे दिया था, लेकिन वो पैसा भी अब ख़त्म हो गया था, ठीक है। The presently gift Griffin had no admit to that he had no more ready cash. अच्छा अब मिस्टर ग्रिफिन जो काफ़ी समय से वो जहाँ पर रहने लग गए थे, उनके पास वो अपना तो पैसा ख़त्म ही हो गया था, साथ में उन्होंने पैसा चुकाने के लिए कहीं चोरी की थी, ठीक है, वो चोरी का पैसा भी ख़त्म हो गया, अब उनके पास कोई कैश नहीं बचा था उनको देने के लिए। He pretended however that he was expecting expecting a cheque to arrive at any moment. Pretended मतलब नाटक किया, तभी उन्होंने एक नाटक किया, उन्होंने कहा कि मैंने एक चेक दे रखा है और किसी भी समय वो चेक आ सकता है। मिस, मिसेस हॉल को इस तरह से नाटक करके उन्होंने कन्विंस किया, ठीक है, अ, किसी भी समय वो चेक आ सकता है। तो बच्चों आज हम लोग बस इतना ही पढ़ेंगे और कल इसके आगे की स्टोरी हम लोग इस पैरा को ख़त्म करेंगे, नेक्स्ट पैरा को, ठीक है, पैरा बाय पैरा पढ़ेंगे तो इससे हमें कहानी अच्छे से समझ में आएंगे। आज हम बस इतना जाने कि एक जाना कि एक अजनबी व्यक्ति जो मिस्टर ग्रिफिन होता है, एक साइंटिस्ट होता है, वो इन इपिंग नाम की जहाँ पे इन में ठहरने जाता है और वहाँ की जो मालकिन होती हैं मिसेस हॉल उसको देखती हैं और इस तरह अजीब तरीके से आने के लिए उस पर उनको शक होता है, तो बहुत पूछताछ वगैरह करती है, तो उसको पैसे से उसका मुंह बंद करवा देता है। कहता है मैं यहाँ ठहरने आया हूँ, मैं कुछ दिन आराम करूँगा और फिर जाऊँगा, ठीक है। लेकिन उसके कार्य व्यवहार से लोगों को शक होता है और आ, लेकिन आ, अब काफ़ी दिन रहते रहते हो जाता है तो जो पहले का उसने एडवांस दिया होता है वो ख़त्म हो जाता है तो फिर और पैसे मांगती है। लेकिन उसके पास पैसे होते नहीं हैं तो फिर वो एक जहाँ चोरी करके पैसे उसको दे देता है। फिर बाद में जब पैसे वो ख़त्म हो जाते हैं तो फिर वो किराया मांगती है, लेकिन उसके पास अब देने को पैसे नहीं होते। ठीक है तो वो उससे नाटक करता है कि भाई किस, मैंने एक चेक साइन किया है, वो कभी भी आ सकता है। तो आज हम लोगों ने इतना पढ़ा इस स्टोरी में। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पैराग्राफ की स्टोरी जानेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।